हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मठरी डिज़ाइन बनाने का बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। बनाना इसको बहुत ही आसान होगा, बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाएगी और ऐसा लगेगा दोस्तों कि आपने इसको बहुत मेहनत से बनाया है, बट वीडियो को देखिएगा पूरा दोस्तों, बहुत इजी तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ मठरी बनाने के लिए, मैंने यहाँ पर लिया है दो कप मैदा और इसको हम छान लेंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर अजवाइन, क्योंकि अजवाइन से जो है फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है मठरी का। और डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा, मैंने यहाँ पर डाल रही हूँ कलौंजी, क्योंकि देखने में बहुत सुंदर लगेगा। और दो चम्मच भरकर मैंने यहाँ पर घी लिया है दोस्तों। ट्रस्ट मी एक बार दोस्तों घी से आप ट्राई करना, इसका मोइन बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही खस्ता बनेगी मठरी। आप चाहो तो यहाँ पर ऑयल भी डाल सकते हैं, पर एक बार आप घी डाल कर देखिएगा, मठरी आपकी बहुत ही अच्छी बनने वाली है। तो इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले आटे में, और आप देख सकते हैं इसमें इतना होना चाहिए मौन कि इसकी हम मुठिया बनाएं तो अच्छे से बन जाए। फिर इसमें डालेंगे हम नॉर्मल पानी और इसका हम डो रेडी कर लेंगे दोस्तों। और इसका जो डो होगा ना वो ना ज़्यादा टाइट होगा और ना ज़्यादा लूज़ होगा, मीडियम डो इसका हमें रेडी करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसका डो रेडी कर रही हूँ, कितने अच्छे से देखिए डो रेडी हो गया है। अब इसे किसी हम बाउल में रख देंगे और इसके ऊपर भी लगा देंगे हम घी, क्योंकि अभी जो मौसम है थोड़ा सा गर्मी का वाला हो गया है। और अच्छे से इसको घी लगा लेंगे और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे रेस्टिंग के लिए, जिससे आटा हमारा बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं, आटा हमारा बहुत अच्छे से रेस्ट हो गया है। और इसे हम दो तीन बार और अच्छे से नीट कर लेंगे ताकि इसमें कोई सलवटे ना हो और आटा एकदम प्लेन हमारा और चिकना बनकर तैयार हो जाए। तो यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया स्मूथ आटा हो गया है। मैं यहाँ पर इसके दो पेड़े ऐसे निकाल लूँगी। तो मैं यहाँ पर नाइफ़ की हेल्प से इसके दो पेड़े ऐसे निकाल लिए। देखिए कितना बढ़िया डो रेडी हुआ है दोस्तों। इसे एक दो बार और नीट कर लेंगे हम और इसकी हम एक बड़ी सी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे, क्योंकि मेरा यहाँ पर जो चकला है वो थोड़ा बड़ा है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ी बड़ी साइज़ की ऐसी गोल आकार की लोई बना ली है। और इसे हम बेल लेंगे। और अगर आपको लगता है कि तो यहाँ पर आप इसके ऊपर ना सूखा आटा लगाएं, क्योंकि देखिए आपको लग रहा है कि चिपक रहा है या फिर बेल अच्छे से बेल नहीं पा रहे हम, तो मैंने यहाँ पर मैदा वाले जो आता ना सूखा आटा, वही इसके ऊपर हल्का सा स्प्रिंकल कर दिया है। और फिर इसके हम अच्छे से बेल लेंगे तो बहुत ही ईजी तरीके से बड़ी हो जाएगी रोटी हमारी ये वाली। यहाँ पर आप ऑयल का इस्तेमाल ना करें, सूखे आटे से इसको हल्का हल्का लगाकर इसको आप बड़ा कर लें। और दोस्तों यदि आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। और आज की मेरी आपको मठरी की रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने इसको इतना बड़ा कर लिया है, पतली पतली इसकी मैंने यहाँ पर रोटी बनाकर तैयार कर ली है।
अब इसके ऊपर मैं यहाँ पर लगा रही हूँ ऑयल तो मैं यहाँ पर अच्छे तरह से इसके ऊपर ऑयल लगा दूँगी। तो यहाँ पर अब अच्छे से आप ऑयल लगाएँ। इसके ऊपर चाहे तो आप थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और काला नमक भी इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा आपको स्पाइसी चटपटा पसंद हो तो चाट मसाला वगैरह भी लगा सकते हैं। पर मैं यहाँ बिल्कुल प्लेन बना रही हूँ और फिर मैंने इसके ऊपर ना थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल कर दिया है और इसे बिल्कुल टाइटली इसे रोल कर लेंगे हम। तो यहाँ पर देख लीजिए, मैं इसको ऐसे बिल्कुल टाइट टाइट रोल कर रही हूँ, बिल्कुल भी लूज़ मत कीजिएगा। तो यहाँ पर अच्छे से इसको रोल कर ले दोस्तों। बहुत ही आसान तरीके से जो आपकी मट्ठी बनकर तैयार होगी, ऐसा लगेगा कि आपने बहुत मेहनत से, बहुत परतों के साथ, बहुत सारा इसके ऊपर एक के ऊपर एक रोटी रख रख कर इसको आपने बनाया है दोस्तों। इतनी आसान रेसिपी शेयर कर रही हूँ मटरी की। तो यहाँ पर देख लीजिए मैं इसको रोल कर लिया है, थोड़ा बड़ा कर लिया है और चाकू की मदद से इसको हम ऐसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए थोड़ा थोड़ा इसको मैं कट कर रही हूँ। और देखिए दोस्तों कितनी सारी इसमें ढेरों लेयर लग रही है, जैसे कोई आपने बहुत सारी इसमें लेयर लगाई हो तो ऐसा आप कट करते जाएँ और ऐसा देख लीजिए। छोटी छोटी आपको जितनी बड़ी बनानी उतनी आप साइज़ की कट कर लें दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने चाकू फिर दूसरा चेंज कर लिया था क्योंकि वो चाकू की थोड़े दांत लगे हुए थे तो फिर मैंने यहाँ प्लेन चाकू लिया और इसको है ना ऐसे फटाफट से ऐसे कट कर लिया। और देख लीजिए मैंने यहाँ पर इसको कट कर लिया। देखिए कितनी सारी इसमें जो लेयर आपको दिख रही होगी तो मैं यहाँ पर इसको अलग कर लूँगी। और तो यहाँ पर देख लीजिए बिना बहुत सारी परतों की आपकी आपकी परतों वाली जो है मठरी बनकर तैयार हो जाएगी दोस्तों, बिना मेहनत के कितने इजी तरीके से पाँच मिनट की आपकी ढेरों आपकी मठरी बनकर तैयार हो जाएगी इस ट्रिक्स के थ्रू। और यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कमेंट करना हो तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने इसको यहाँ पर हल्का हल्का बड़ा कर लिया है। थोड़ा सा पतला या मोटा आप आपके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसको मोटा रखा है ताकि थोड़ी मठरी ना हल्की मोटी अच्छी लगती है, तो फिर मैंने इसको ऐसा कर लिया है। अगर आपको लगता है तो यहाँ पर आप सूखा आटा लगा कर इसको हल्का हल्का बेल लें। और ये देखिए कितनी सारे इसमें लेयर दिख रही हैं और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी दोस्तों ये मठरी। यहाँ पर देख लीजिए मुझे बहुत ही कम समय में जो है मेरी मठरी बनकर तैयार हो गई थी। और दोस्तों मैंने बहुत सारी आपके साथ रेसिपी शेयर की है मठरी की डिज़ाइन वाली। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा तो एक बार ज़रूर देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, आप एक बार ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए बहुत सारी हमारी ढेरों सारी फटाफट से मठरी बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर मैंने इसकी पतली सी रोटी बना ली है। यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा पतली और बहुत मोटी नहीं रखी है, मैंने मीडियम यहाँ पर रखी है इसको। और इसको हम ऐसे कट कर लेंगे जैसे अब करते थे ना बचपन में, बॉक्स वाले खाते थे हम लोग खुर में, तो बिल्कुल मैंने इसको वैसा कर लिया है। यहाँ पर ऐसे बॉक्स बना लेंगे हम। और मेरे से ना लाइन सीधी सीधी बिल्कुल नहीं बनती है, तो यहाँ पर मैंने इसको ऐसा कट कर लिया है दोस्तों। और ये इतनी इजी डिज़ाइन है ना कि आप सब इसको बनाना पसंद करेंगे और देखने में ऐसा लगेगा कि आपने बहुत मेहनत से इसको बनाया है। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने यहाँ पर इसको बॉक्स या रेक्टेंगल के शेप में यहाँ पर कर लिया है और कट कट कर लिया ताकि ये फूले ना। और आप देख सकते हैं एक मैं आप पर दिखा रही हूँ।
और आपको देखिए दोनों कॉर्नर को जोड़ देना है यहाँ पर। और यहाँ पर देख लीजिए दोनों कोनों को हम जोड़ देंगे और ये देखिए कितना इजी और सुंदर सा यहाँ पर डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा मठरी का। और जिसे भी दोस्तों आप सर्व करोगे ना, वो ये आपसे पूछेगा कि इसको आपने कैसे बनाया है। इतनी इजी जो है डिज़ाइन है ये वाली। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, इस तरह से हम इसको बना लेंगे। दोनों कॉर्नर को हम जॉइंट कर देंगे और आटा हमारा बहुत सॉफ्ट हो गया था तो ईजिली चिपक गया था। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने दोनों कॉर्नर को जोड़ दिया। ऐसा लग रहा कोई फूल बन गया हो या फिर कोई शंख बन बन गया हो। कितना सुंदर और इजी डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। और वो भी बहुत ही कम मेहनत में, बहुत ही कम समय में, फटाफट से देखिए आप चाहो तो ऐसा भी बना सकते हैं डिज़ाइन। ये कितना इजी और आ, मतलब अलग डिज़ाइन दोस्तों, जिसे भी आप सर्व करोगे ना वो आपसे ज़रूर पूछेगा। तो यहाँ पर कोने थे उसकी मैंने यहाँ पर ऐसे भी बना ली डिज़ाइन। तो ये कुछ अलग बनाइए मठरी की डिज़ाइन और सर्व कीजिए लोगों को। आप आपसे पूछेंगे कि आपको आपने इसको कैसे बनाया है। तो यहाँ पर देख लीजिए मेरे फटाफट से मठरी बनकर तैयार हो गई थी। और अब इसको हम फ्राई करेंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। एक लाइक तो करना है इसके लिए, यदि आपको मेरा आज की जो डिज़ाइन अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है हमें। फिर मैंने यहाँ पर कढ़ाई में डाल दिया ऑयल, इसको चेक कर लिया, ऊपर से एक आ, मतलब ये गर्म हो गया था। और बहुत ज़्यादा तेज़ और बहुत ठंडा नहीं होना चाहिए दोस्तों, ऑयल का टेम्परेचर मीडियम होना चाहिए, वरना क्या होगा ना कि मटरी आपकी ऊपर से लाल हो जाएगी और अंदर से कच्ची रहेगी। तो एकदम मीडियम आपको इसका जो है टेम्परेचर रखना है ऑयल का। और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से पकाएंगे ताकि जो है मटरी अंदर तक कुक हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं बहुत ही अच्छे से इसको कुक कर रही हूँ ताकि मठरी अंदर तक कुक हो जाएगी। और ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है इसका और कितनी सारी इसमें लेयर दिख रही है दोस्तों, बिल्कुल बहुत ही शानदार बनकर तैयार हो गई है मठरी। और ये देखिए खस्तेदार जो है मठरी बनकर तैयार हो गई है, बिल्कुल खस्ता मठरी है ये। ऐसे हम ये वाले भी फ्राई कर लेंगे दोस्तों। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें, बहुत ज़्यादा हाई ना रखें। और ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, बिल्कुल पोटली ऐसे लग रहे हैं और कितनी कम समय बनकर तैयार हो गए हैं। तो इसे भी हम उलटते पुलटते लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि ये अच्छे से कुक हो जाएंगे अंदर तक। बस दोस्तों एक बात का ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें, बहुत ज़्यादा हाई ना रखें। और ये देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है इस मठरी का और डिज़ाइन बहुत सुंदर लगा दोस्तों। यदि आपको आज मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो एक लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। देखिए कितनी खस्ता बनी है mathari. Thanks for watching my video.